उक्रेन पर रूस का हमला जारी है। इस दौर में पूरा यूक्रेन एक साथ खड़ा होकर रूसी सेना का मुकाबला कर रहा है। जेलिंस्की ने दूसरे ताकतवर देशों से मदद करने की अपील करते हुए कहा था कि यूक्रेन अकेले ही रूस का सामना कर रहा है उसे हथियारों की जरूरत है। यूक्रेन रूस के बीच चल रहा यूद्ध जादा लंबा नहीं चलेगा। यूक्रेन की मदद के लिए नाटों की सेना के नहीं आने से अब खत्रा टल चुका है। रक्षा विशेशग्यों के अनुसार अगले एक दो दिनों में रूस यूक्रेन पर पूरी तरह से कबजा कर सकता है। आज दिल्ली में यूक्रेन पर रूस के जारी हमलों के बीच सुरक्षा मामलों की कैबिनेट समिती की दूसरी बार बैठक हुई। इस मीटिग में पी-म नरेंद्र मोदी, केंद्रिय रक्षा मंत्री राजनात सिंग, रह मंत्री अमित शाह, विदेश मंत्री एस जेशंकर और वितमंत्री निर्मला सीतारमन शामिल थे। सूत्रों के अनुसार, मीटिंग में UNSC में भारत का कदम, युद्ध की ताजा स्थिती, अंतराश्ट्रिय घटनाक्रम, विश्व के नेताओं की प्रतिक्रिया पर चर्चा की गई। उत्तर प्रदेश का विधानसभा चुनाव के पांचवे चरण का मत्तान कल को होगा। इस चरण में UP के डिप्टी सीम केशब प्रसाद मौर्या अमेठी के राजा डॉक्टर संजे सिंग और प्रतापकर के बाहुबली रगुराज प्रताप सिंग और फ्राजा भाया समेट 692 केंडिडेट चुनाव मैदान में हैं, जिनकी राजनीतिक तकदीर का फैसला करीब 2 दशमलब 24 करोर मत दाता करेंगे। इस दोरान अमेठी, राइबरेली, सुतानपुर, श्रावस्ती, बहराइच, बाराबनकी, गोंडा, अयोध्य, प्रतापकर, कौशांबी, चित्रकूट और प्रयागराज में बोटिंग होनी है। उत्तर प्रदेश के जौनपुर में रुमानिया में भारतिय राजदूत राहुल श्रीवास्तव ने जारी किया वीडियो, कहा भारत सरकार यूकरेन में फंसे प्रते एक व्यक्ति को भारत लाने के लिए दिन रात लगी हुई है। भारत के सामने इस समय कई तरह की मुश्किलों के आनी की आशनका हो रही है क्योंकि रूस और यूकरेन के बीच युद्ध से देश की अंतरिक स्थितियों पर भी असर आएगा। अंतराश्ट्रिय बजार में कच्चे तेल के दाम लगातार बढ़ रहे हैं। कच्चे तेल के दामों में 10 फीसदी बड़ोतरी से भी थौक महंगाई में लगभग 6.9 फीसदी की बड़ोतरी होगी। युकरीन दुनिया का सबसे बड़ा सनफलावर उगाने वाला देश भी है। इसलिए इस युद्ध का असर सूरज मुखी के तेल के दामों पर भी पढ़ेगा। जीडीपी के ग्रोथ में 20-30% असर पड़ेगा, लिहाजा ग्रोथ कम होगी तो रेवेन्यू गिरेगा जिससे नौकरी में च्छंकनी होगी तो इससे सीधा सीधा बेरोजगारी पर असर पड़ेगा। यानि युद्धा हर लिहाज से भारत के लिए भी अच्छा नहीं है, इसलिए जल्द से जल्द युद्धा विराम होना चाहिए। उत्तर प्रदेश के बाराबन की जिले के फतेहपुर पुलिस स्टेशन के अंदर बने आवास के बरामदे में सब इंस्पेक्टर का शव लटकता हुआ मिला। 2012 वेच के सब इंस्पेक्टर वेड प्रकाश यादव, आजमगर जिले के थाना कंधरा के पुलबूल पर के मूल निवासी हैं। उनके आवास से मानसिक तनाव को दूर करने की दवाए और डॉक्टर के परचे मिले हैं। जिसे देखकर यह लगा रहा है कि वो मानसिक तनाव से जूच रहे थे।